लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडियाल लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत देए नविम भई में अब सामाजी कुपयोग के रिजर प्लोट पर अब बिल्डरों का कबजा होगा उद्यानों और खेल मैदानों की जगह इमारतें बनेंगी जी हाँ राज्य सरकार द्वारा जारी सुधारित प्रारूव विकास योजना का जियार इसका सबूत देता है विजय घाटे ने इसे निकम्मी सरकार के निकम्मी प्लानिंग का जी यार बताया उन्होंने कहा कि आज नविम भई देश के रहने लाक शहरों में दो नंबर पर है लेकिन दस साल बाद इतनी बदसूरत हो जाएगी कि लोग यहां रहने से कत्राएंगे जेखेए रिपोर्ट जो प्लाट्स वोकर हमारे रिजर्वेशन कासिरिटी के लिए रखे हुए थे वो सारे के सारे प्लाट्स बिल्दरों को बेचे गए अब भी मुंबई महाना कर पाली का के ताउन गानिंग डिपार्ट्मेंट उनके हां मिलाके उनका एजेंट करके यहां पे काम कर रहा है यह परस पस्टर उट से आरोगी यह सरकार का निकबापन है और यह तुर्दै वह है महाराश्ट्रका की यह सरकार बिल्दरों के लिए खुले आप धंदय पे लगे हुई है राज्य के महाविकास आगाडी सरकार ने नविमबई और पनवेल महनगर पालिका पर इक्षेत्र के लिए सुधारित प्रारूप विकास योजना का जियार प्रकासित कर दिया है हलांकि बीजेपी के जिला महामंत्री विजय घाटे ने इस जियार पर सवाल उठाते हुए सुन्योजित सहर को बरबात करने और बिल्डरों को फायदा पहुचाने की बड़ी साजिस पताया विजय घाटे ने कहा कि सरकार ने जिस तरह सामाजी कुपयोग की आरक्षित भुकनों की बिक्री से रोख खटा दी है उससे सीट को द्वारा टेंडर किये गए वो सभी आरक्षित भुकन बिल्डरों को मिल जाएंगे जहाँ अब इसमें उद्यान, खेल मैदान, स्कूल, कॉलेज और सामुदाइक विकास केंद्र बनने वाले थे विजय घाटे ने कहा कि एजियार निकम्मी सरकार की निकम्मी प्लानिंग का सबूत देता है इससे उद्यान, खेल मैदान, सामुदाइक भवन और पारकिंग तथा पुलिस सानों के लिए जगा नहीं बचेगी के लिए और कोई प्लोट है, होस्पिटल से या गार्डन से उसके प्लोट के रिजर्वेशन डाले जाते हैं, उसको आरक्षित किया जाता है अगर विकास मंतरी महाराष्टर के और महाराष्टर सरकार ने 14 जून को एक नोटिफिकेशन लागू किया उसके पहले जो भी टेंडर वगरे हो गए थे, वो मैटर कोर्ट में थी, लेकिन इनको क्लियर करना था बिल्डरों को इसके लिए 14 जून को डिकलियर कर दिया, और नोटिफिकेशन है, ये नोटिफिकेशन है मेरे हाथ में उन्होंने कह दिया कि आपका प्रारूपिकास अरक्ड़ा जनता के सुचना और हरकत के लिए आप लोगोंने प्रसिद्धन नहीं किया हुआ है इसके लिए जो टेंडर निकाला गया है वो जायज है और ऐसे ये काला दिन में मानता हूँ 14 जून को कि जिस थीन हमारे आने वाले नसल को जो प्लोट्स वगरे हमारे रिजर्वेशन फैसिलिटी के लिए रखे हुए थे वो सारे के सारे plot बिल्डरों को बेचे गए ऐसे बिल्डरों को प्यार करने वाली, मोहबत करने वाली, पनपाने वाली और पैसा कमाने वाली और लक्षमी दर्चन में ज्यादा रुची रखने वाली, नियोजन के उपर बिल्कुल ध्यान नहीं देने वाली सरकार का ये पाप मैं मानता हूँ और ये अगर ऐसे ही चलते रह गया पता नहीं नभी मुंबई में हमारे आने वाले पिडी को खेलने के लिए मैदान बचेगा स्कूल के लिए प्लॉट मिलेंगे हॉस्पिटल के लिए कोई सुईधा होगी गार्डन होगा या नहीं होगा विजयपी नेता विजयघाटे ने युनिफाइड DCPR के तहट पांच FSI की मनजूरी पर भी सवाल खड़ा किये उन्होंने कहा कि अगले दस सालों में जब नभी की आबादी 27 लाग के पार होगी और पांच FSI से विकास होने पर आबादी की डेंसिटी बढ़ेगी तब पानी बिजली पार्किंग और दूसरे संसाधनों का क्या हाल होगा विजयघाटे ने महाविकास आगाडी सरकार और नगर विकास मंतरी की नियत पर सवाल उठाते हुए यह भी आरोप लगाया कि सुधारित प्रारोव विकास योजना के जियार के जरिये उद्धो सरकार सिर्फ बिल्डरों को फाइदा पहुँचाने और पैसा कमाने की लालच में जुटी है उन्होंने कहा कि यह ऐसा ही चला तो सुनियोजित शहर नौइमबई में खेल मैदान और उद्ध्यान कहां से लाएंगे स्कूल और हास्पिटल कहां बनाएंगे और अगली पीडी के लिए हम कौन साहर छोड़ कर जाएंगे मैं आज नभी मुंबई करों को आपके माद्यम से आवान करता हूँ उन्होंने अपने अपने सेक्टर में देखना चाहिए कि हमारे बच्चे कहां खेल रहे कई सेक्टर ऐसे कि उनके पास गार्डन नहीं है कई सेक्टर ऐसे उनके पास प्लेग्राउंड नहीं है इस तरीके कि कई सेक्टर आज इस सवस्ता में 2021 में है अगर इसी तरीके से प्लॉट अगर बेचे गए, कल को होगा क्या है इस सरका, हमारे बच्चे कहां जाएंगे, हमारे पोता-पोती कहां जाएंगे इसके बारे में लोगों ने सोचने का वक्त आ गया है, ये सरकार का निकबापन है और ये सरकार को जनता का आने वाले नसल की सुकोशुविदा के बारे में कोई भी पड़ी हुई नहीं है, उनको सिर्फ करना है कि बिल्डरों को उठा के प्लॉट देना है दुसरी बात मैं कहना चाता हूँ, सोलाज उनको इसी सरकार ने आदेश निकाला, जितने कमर्शियल बिल्डिंग्स हैं उनको पार्किंग की अवस्ता क्या होगी, कहा हम लोग कार पार्क करेंगे सेक्टर सत्रा जैसा बीजी एरिया है, जहां पे करीब-करीब, सत्तर प्लॉट है, कमर्शियल प्लॉट है, वहां पे क्या ट्राफिक का हाल होगा, यह आमने सोचा हुआ है, यह कई सोचनी नहीं है सरकार, और यह दुरदा हुआ है महाराश्टर का, कि यह सरकार बिल्डरों के लिए खुले आम धंदय पे लगे हुई है, और जनता का सुक सुविदा आने वाला भविश्य में किस तरीके से नियोजोन होना चाहिए, उसके बारे में किये नगर विकास मंत्राले कुछ नहीं कर रहा है, ब्योरो रिपोर्ट, टीबी वन इंडिया